जय माता दी मित्रों, मेरा नाम Pandit Prakash Joshi, स्वागत है मेरे YouTube channel, Facebook channel Astroaaj में। मित्रों, आज हम चर्चा कर रहे हैं 29 अप्रैल को शनि का कुंभ राशि परिवर्तन होने जा रहा है और उसके बारे में चर्चा मैं पहले भी कार्यक्रम में कर चुका हूं। आज हम कुंभ राशि वालों पे ये जो शनि का राशि परिवर्तन होने जा रहा है तो ढाई साल कैसे रहेंगे, साढ़े साती जो हृदय पे कुंभ राशि के लग रही है उस पे कुंभ राशि पे क्या प्रभाव होगा, इसके बारे में चर्चा करेंगे। कहाँ पर अच्छा प्रभाव होगा, कहाँ पर बुरा प्रभाव होगा और ये प्रभाव जो रहने वाला है ये 29 मार्च 2025 तक रहने वाला है, इसके बारे में चर्चा करेंगे। तो पहली चीज़, शनि कुंभ राशि में जैसे ही जाएंगे तो कहीं ना कहीं जो कुंभ राशि वाले हैं उनके हृदय पे साढ़े साती आ जाएगी, यानी कि जोर के झटके धीरे से लगेंगे। हृदय पे आने का मतलब स्वास्थ्य पे विशेष ध्यान देना है, क्योंकि लगनगत जब शनि आपकी राशि में बैठेंगे तो आपको स्वास्थ्य संबंधी परेशानी होने लगेंगी, आपको डिप्रेशन की परेशानी होने लगेगी, मानसिक तनाव होगा, हाथ पैरों में दर्द की परेशानी, चिड़चिड़ापन, सर दर्द, नसों की परेशानियां ऐसे में होती है। व्यक्ति को बेचैनी रहती है। जब भी शनि हृदय पे आता है तो व्यक्ति को बेचैनी रहती है और हाथ पैरों में हल्का सा अजीब सा दर्द रहता है। जिनके ऊपर साढ़े साती चल रही होगी, धनु, मकर और कुंभ, क्योंकि धनु से तो निकल गई है, जिन पे भी चली है उनको मेरी बात समझ में आ रही होगी कि हल्का सा हाथ पैरों में नसों में पेन रहता ही है साढ़े साती के दौरान। पहली चीज़ तो ये होगी। दूसरा, गुरु का भी अप्रैल में राशि परिवर्तन हो रहा है। गुरु मीन राशि में बैठे, यानी कि आपके धन भाव में कुंभ राशि वालों के बैठे तो धन में वृद्धि होगा। तीन सालों से जो आप कुंभ राशि वाले मेहनत कर रहे हैं और उसका प्रतिफल नहीं मिल रहा है, एकदम से आपको छप्पर फाड़ के मिलने वाला है इन ढाई सालों में। साथ ही साथ आपके हाथ से कोई धार्मिक काम भी होगा, यानी मंदिरों में कोई योगदान आप करेंगे, आश्रम में कोई योगदान आप करेंगे, या किसी संस्था की हेल्प करेंगे, या किसी संस्था से आप जुड़ जाएंगे इन ढाई सालों में। साथ ही साथ शनि की तृतीय दृष्टि अगर देखी जाए तो आपके पराक्रम भाव में बैठ रही है, यानी कि इन ढाई साल में आपकी ख्याति बढ़ जाएगी, आपको समाज से अवार्ड या सम्मान की प्राप्ति होगी। सारे जो वाद विवाद कोर्ट केसेस चल रहे हैं वो भी इन ढाई सालों में उनका निपटारा जैसे भी होगा वैसे हो जाएगा, यानी सारी उलझनें आपकी इन ढाई सालों में ख़त्म होने वाली है। साथ ही साथ शनि की सप्तम दृष्टि जो आपके दाम्पत्य भाव में पड़ रही है यह अशुभ है।
यानी शनि सप्तम भाव का कारक नहीं है। यहाँ पर जो प्रेमी प्रेमिका है या पति पत्नी है, आपके पार्टनर से आपकी अनबन शुरू होगी, आपके पार्टनर को हेल्थ के इशू रहेंगे पूरे ढाई साल, और शादी वाले कामों में विघ्न रहेगा, संघर्ष रहेगा, संघर्ष होने के बाद ही शादी होगी। तो सप्तम भाव में शनि की दृष्टि अशुभ फलदायक है। फिर शनि की दृष्टि दसम भाव में आपके पड़ेगी, यानी कि व्यापार में जबरदस्त ग्रोथ होगी। शनि और सूर्य मात्र ऐसे ग्रह हैं जो कि दसम भाव में दिग्बली अवस्था में होते हैं, इनकी दृष्टि भी बड़ी लाभकारी होती है। ऐसे में यहाँ पर गुरु की भी दृष्टि पड़ रही है, यानी शनि और गुरु की दृष्टि दसम भाव यानी आपके कर्म क्षेत्र में पड़ रही है। तो कोई ना कोई भूमि, दुकान आप खरीदने वाले हैं, बेचने वाले हैं, या आपका विदेश यात्रा के योग बन जाएंगे, स्थान परिवर्तन के आपके योग बन जाएंगे, काम आपका बहुत बढ़िया चलने वाला है। तो व्यापारियों के लिए तो शुभ सूचना है। इसी प्रकार से गुरु की दृष्टि नौकरी कर रहे हैं जो कुंभ राशि वाले, उनकी भाव में पड़ रही है, इसलिए नौकरी में पद प्रमोशन होगी, नई जिम्मेवारी आपको मिलेगी, लेकिन प्रेशर वाला काम रहेगा, यानी कि आपकी पद तो वृद्धि हो रही है, धन भी वृद्धि हो रही है, लेकिन प्रेशर आप पे ज़्यादा रहने वाला है। ढाई साल आप बड़े बिजी रहने वाले हैं, परिवार के लिए, दोस्तों के लिए, या आनंद वाला जो समय है वो भूल जाइए। ढाई साल आपको बहुत बिजी वाला शेड्यूल, हेक्टिव शेड्यूल आपका रहने वाला है। इसी प्रकार से गुरु की जो अष्टम दृष्टि, अष्टम भाव पे जो दृष्टि पड़ रही है, ये बड़ा है, गड़ा धन प्राप्त होगा या कहीं ना कहीं पैतृक धन की प्राप्ति होगी। अब गड़ा धन का मतलब क्या होता है, यानी कि कोई एलआईसी, कोई बॉन्ड, कोई शेयर से आपको बहुत ज़बरदस्त ढाई सालों में धन लाभ प्राप्त होगा, या पैतृक जो आपकी पुश्तैनी ज़मीन है उससे आपको फ़ायदा होगा, या मकान का बंटवारा होगा उससे आपको फ़ायदा, धन लाभ होने वाला है। तो जो गुरु की दृष्टि आपके अष्टम भाव में पड़ी पड़ी है, बहुत बार क्या होता है पत्नी की ओर से भी, क्योंकि गड़ा धन का मतलब पत्नी की ओर से भी कुछ कुंभ राशि वालों को कोई ना कोई लाभ प्राप्त होगा, या तो आपको पैतृक लाभ, पैतृक धन लाभ प्राप्त होगा, या फिर एलआईसी या बॉन्ड शेयर से आपको धन लाभ होगा, या पत्नी की के परिवार से आपको धन लाभ प्राप्त होगा। तो कुल मिला के अगर देखा जाए तो ये जो शनि का राशि परिवर्तन है कुंभ राशि वालों पे दो जगह पे अच्छा नहीं है। पहला स्वास्थ्य पे ध्यान देना पड़ेगा, दूसरा दाम्पत्य जीवन पे ध्यान देना पड़ेगा। दो जगह पे अच्छा नहीं है, बाकी और चरणों में इसका प्रभाव शुभ है। तो मित्रों इस कार्यक्रम में बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। जय माता दी मित्रों।